Hello everyone, very very good evening guys. कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। और आज ये आठ मार्च का ब्लॉग है और हम लोग बना रहे हैं गुजिया, क्योंकि गुजिया की तैयारी में काफ़ी टाइम लगता है और गुजिया बनाने में भी काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। आई होप आप लोग को भी पसंद होगा। तो वीडियो की देखने से पहले आप लोग जो भी मेरे चैनल पर नए हो वो मेरे चैनल को कर दे सब्सक्राइब और नीचे दी हुई बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो गाइस सबसे पहले हम लोगों ने ड्राई फ्रूट्स पहले तैयार किया था और उसमें चीनी का भुर्रा हमने डाला हुआ है, आप देख सकते हैं साइड में। और ये खोया है और खोया हम लोग इसमें मिक्स करने वाले थे, बट ये काफ़ी गर्म था तो मम्मी ने कहा इसको थोड़ी देर के लिए रख दो, ये जब ठंडा हो जाएगा तब मैं इसमें मिक्स कर दूँगी। और गुजिया में तो सूजी भी पड़ता है, बट हम लोग इसमें सूजी बिल्कुल नहीं मिलाते हैं, सिर्फ खोए का ही हम लोग गुजिया बनाते हैं और ये काफ़ी टेस्टी लगता है। सो गाइज़ आप देख सकते हैं यहाँ हमारे यहाँ मार्बल लग चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह फैला हुआ है। और बस इसको हम लोग समेटेंगे, पहले हम लोग गुजिया बनाएंगे क्योंकि बिल्कुल उसी की आठ मार्च को ही हमारे यहाँ काम ख़त्म हुआ है। आप सोच सकते हो सफाई वफाई करने में कितना टाइम लगता है और बहुत ही ज़्यादा थक गए हैं हम लोग, फिर भी हम लोग गुजिया बना रहे हैं क्योंकि गुजिया बनाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। हम लोग गुजिया को पोस्टपोन करते हैं और यहाँ बना रहे हैं मठरी। और मठरी बनाने के बाद फिर हम लोग गुजिया की तैयारी करेंगे, बनाएंगे, मतलब नाइट में हम लोग सोएंगे नहीं, गुजिया बनाएंगे। और सोना क्या, क्योंकि अब नौ को होली ही है और बिल्कुल टाइम की कमी है, इसलिए हम लोग सोच रहे हैं रात भर जग के हम लोग गुजिया बनाएंगे। तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग मठरी जो है मैं छान रही हूँ और दीदी मठरी को बेल रही हैं, काट रही हैं। और मेरे पास तो इतना भी टाइम नहीं था कि मैं सामने आके आप लोग को आपसे बातें कर सकूं। सो गाइज़ आप लोग चिंता ना करिए, मैं बहुत जल्दी सामने आके आपसे बात करूंगी कैमरे के सामने। अभी मुझे बहुत सारा काम करना है और मैं आपसे इसीलिए मैं वॉइस ओवर में ही बात करती हूँ। और तो आज मॉर्निंग में ही जो है काम ख़त्म हुआ है, सब मिस्त्री वगैरह सब चले गए थे, तो हम लोग सफाई में जुट गए थे। और मुझे किचन पूरा क्लीन करना था कि क्योंकि हर जगह मिट्टी की परत लगी हुई थी, कहीं भी ऐसी जगह, कोई भी ऐसी जगह नहीं छूटी हुई थी कि जहाँ गंदा ना हो। तो बहुत ही रगड़ रगड़ के साफ़ किया है हम लोगों ने। और जो है पत्थर कि अगर कहीं भी आप काम लगाओ तो घर काफ़ी मैसी हो जाता है और उसको समेटने में बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता है।
आप लोग समझ सकते हो गाइस
तो दोस्तों ये देख सकते हैं आप नमूना, <laughs> ये सारे डिब्बे हमने धो के रखे हैं और इसको मैंने सेट भी नहीं किया है अभी किचन में, और बस मैंने इसको रखा हुआ है क्योंकि मैं सोची कि पहले मैं यहाँ पे सब बना लेती हूँ गुजिया और मठरी वगैरह, और उसके बाद मैं इसको अच्छे से मैं किचन में सेट करके रख दूँगी। तो गाइज़ इस समय हम लोग बना रहे हैं गुजिया और बज रहे हैं रात के एक और मम्मी बहुत देर से बेल रही थी तो मैंने उनसे मांग लिया चकला और मैंने कहा कि लाइए मम्मी मैं बेल काट लूँगी क्योंकि मैं बहुत जल्दी बेलती हूँ और काटती भी हूँ। और इधर मम्मी जो है उसका जो छोटी छोटी पेड़े बना के वो दे रही हैं और उसको मैं अच्छे से बेल के और काट रही हूँ। तो गाइस इधर दीदी जो है मेरी वो छान रही हैं गुजिया को। तो इस तरह से हम लोग की गुजिया जल्दी बन गई थी तीन बजे तक हाँ तीन बजे तक गुजिया बन गई थी। तो गाइज़ आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं हमने पॉलीथीन में लगा गुजिया को रखा हुआ है वो इसलिए क्योंकि इससे गुजिया ताज़ी ताज़ी रहती है और हमारी गुजिया सूखती नहीं है। आप अगर इसको कपड़े में रखते हैं जैसे चादर में और किसी भी अन्य कपड़े में तो वो आपका जो तेल होता है गुजिया का वो सोख लेता है और हमारी गुजिया सूख जाती है और खुल भी सकती है। और जो हम लोग गुजिया का आटा गूँथते हैं मैदा, उसको हम लोग पॉलीथीन में करके रखते हैं ताकि वो ताज़ा ताज़ा रहे और बहुत ही अच्छा रहता है, वो सूखता नहीं है और हम लोग काफ़ी देर तक इसको बना लेते हैं। सो गाइज़ आप देख सकते हैं हम मम्मी और दीदी तैयार कर रही हैं गुजिया को और मैं बहुत देर तक इसको बेल काट रही थी, उसके बाद मैं श्रीयू को लेने चली गई, वो रो रही थी। तो इस तरह सब लोग मिल के गुजिया बना लिए। सो गाइज़ आप लोग देख सकते हैं गुजिया बन के तैयार हो गई है और हम लोगों ने बाहर ही गैस सिलेंडर निकाल लिया था और वहाँ पे छाना था और हम लोगों ने ड्रम में रखा हुआ है। ड्रम में ही हम लोग रखते हैं, गुजिया छानते हैं। तो गाइज़ आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ वो सबसे पहले आप देख पाओ। तो होली का वीडियो मैं कल आप तक पहुँच जाएगा और आज ये आठ मार्च की जो है ये वीडियो है। तो गाइज़ अब मैं मिलती हूँ आपको अगले ब्लॉग में और तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी होली।